जी जैन साहब फरमाएं।
अनिल जी, काफी टफ डेज चल रहे हैं। इनफैक्ट मेरे लिए तो आप बोल सकते हो कि स्मॉल कैप मिड कैप्स जिस तरीके से आज भी इनफैक्ट स्मॉल कैप काफी टूटा हुआ है और मैं काफी सारे स्टॉक्स देख रहा था और it was very difficult, but फिर मुझे एक सेक्टर जो बहुत बढ़िया लग रहा है, इनफैक्ट मैं कई दिनों से इस सेक्टर के बारे में बोल भी रहा हूं और वो है फार्मा स्टॉक्स।
क्यों?
इनफैक्ट मुझे लगता है कि मिड कैप फार्मा स्टॉक्स, वहां पे नंबर्स भी अच्छे आ रहे हैं और स्टॉक्स भी बढ़िया है और बहुत ज्यादा करेक्शन भी उस तरीके का नहीं दिखा जितना दूसरे स्टॉक्स में दिखा। और मुझे ऐसा लगता है कि एक बॉटम भी, मतलब कहीं ना कहीं डाउनसाइड रिस्क भी इस स्टॉक में नहीं है जिस स्टॉक के बारे में बोलने वाला हूं, और वो है ग्यूफिक बायो साइंसेस। पहले एक बार मैं टारगेट दे दूं, 530 के टारगेट के लिए स्टॉक को लेना चाहिए अपने। ये ऑलमोस्ट मतलब अच्छा खासा है, लोज के आसपास भी नहीं है तो हाइज के आसपास भी नहीं है, मतलब बढ़िया आउट परफॉर्म किया मार्केट्स को, दैट्स द बेस्ट पार्ट। और इस स्टॉक को मैंने पिछली बार GEMS में कवर किया था जनवरी 2024 में ही, बहुत आराम से टारगेट्स अचीव हुए और अब क्वार्टरली रिजल्ट्स भी बढ़िया आ रहे हैं, मतलब ये सारे स्टॉक्स ही बढ़िया कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ग्यूफिक बायोसाइंसेस को बिल्कुल इन लेवल्स पे लिया जा सकता है क्योंकि फंडामेंटल्स भी बढ़िया है, रिटर्न नंबर्स भी बढ़िया है, ग्रोथ भी बढ़िया दे रही है कंपनी। एंड uh, जो अगर आप रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो वो भी अट्रैक्टिव लगता है मुझे, 17-18%, रिटर्न ऑन इक्विटी 20%, और फिर जिस सेगमेंट में है वहां पे भी इनफैक्ट अच्छा कर रही है कंपनी। और कुछ कुछ चीजों में तो फर्स्ट है कंपनी अपने, मतलब लीडर है और मतलब जो इंजेक्टेबल्स है उनमें अच्छा काम कर रही है, फिर एपीआईज है एमोक्सिसिलिन और ये सारी चीजें कर रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि, और एक जो सीएमओ डिवीजन है, इनफैक्ट ये आजकल बहुत हॉट वर्ड हो रखा है सीएमओ सीडीएमओ, और यहाँ पे भी कुछ कुछ एक्शन दिख रहा है। सो पिछले 3 साल के प्रॉफिट की कैगर भी 26-27% रही है। So all this things are good. And quarterly results की हम बात करें तो अभी इनका रिजल्ट आना बाकी है जो सितंबर वाला, बट ओवरऑल जून क्वार्टर के रिजल्ट्स बढ़िया थे, टीटीएम बेसिस पे भी अपने ऑलमोस्ट हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स के आसपास ही बैठी है। तो मुझे लगता है 530 के टारगेट्स के लिए स्टॉक को इन लेवल्स पे लें। एक कॉशन साथ में और है कि क्वार्टरली रिजल्ट्स जब आते हैं तो बड़ा एक्शन होता है, ऊपर नीचे बहुत होता है, बट फिर भी जो कंसिस्टेंसी है कंपनी के रिजल्ट्स में, मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक कंसिस्टेंटली इस बार भी परफॉर्म करेगा।
ओके, ये है आपके लिए यूफिक बायो, जहां पर खरीदारी करनी है 530 के टारगेट के लिए यहां पर आपको एक्शन बनते हुए दिख सकता है। जैन साहब की तरफ से है उनकी राय इस पर।